Hello traders, welcome to trendlinestocks. देखिए, मैंने एक पोल कंडक्ट किया था अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसमें मैंने आप लोगों से पूछा था कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप किसको चुनेंगे, JSW STEEL को या फिर TATA स्टील्स को। और 80% से ज्यादा वोट्स मुझे TATA स्टील के लिए मिले हैं, यानी कि लोगों का एक बहुत बड़ा, अ, जो विश्वास है वो TATA स्टील के साथ है कि लॉन्ग टर्म में वो TATA ग्रुप की इस फ्लैगशिप कंपनी के साथ रहना चाहते हैं। अभी मैंने रिसेंट में TATA की काफी सारी वीडियोस बनाई हैं, जिसमें एक चीज ये भी मैंने आपको बताई थी कि TATA सन्स ने टाटा स्टील्स के अंदर अपने स्टेक को भी इंक्रीज किया है। तो मैनेजमेंट की तरफ से भी पूरी कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से इस मेटल की तेजी को ज्यादा से ज्यादा, आ, फायदा इसका लिया जाए और यहाँ पर कंपनी की फाइनेंशियल्स को दुरुस्त किया जाए। इंपॉर्टेंट क्या है समझना है, लास्ट ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से TATA स्टील 1 लाख करोड़ को पार करने वाली, अ, कंपनी बन गई है मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। जी हाँ, अब ये 1 ट्रिलियन क्लब के अंदर शामिल हो गई है मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। नया 52 वीक हाई भी लगा है इसने लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर। और जिस तरीके से रफ्तार है, जिस तरीके से मेटल सेक्टर के अंदर एक के बाद एक, अ, नई तेजी, नए मुकाम हम लोग देख रहे हैं हासिल हो रहे हैं। इनफैक्ट कमोडिटी मार्केट के अंदर भी मेटल सेक्टर बहुत अच्छा और जबरदस्त तरीके से परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है। उन बेसिस के ऊपर मार्केट एक्सपर्ट आने वाले टाइम में भी टाटा स्टील जैसे स्टॉक्स को बिल्कुल फ्लॉलेस मूवमेंट के साथ में यही प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि ये स्टॉक अभी और ऊंचाइयाँ छुएगा। इस वीडियो में देखिए तीन बड़े विदेशी एक्सपर्ट्स की राय टाटा स्टील्स के ऊपर मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। साथ ही में ये चीज बताऊंगा कि अब टाटा स्टील के अंदर कौन से लेवल से जहां से आपको एंट्री लेनी चाहिए। इसके बाद में देखिए एक चीज इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूं, टाटा स्टील एक ऐसी कंपनी है जो हर साल अपने शेयर धारकों को dividend भी प्रोवाइड कराती है और dividend भी देखिए 100% तक का dividend होता है, कई बार उससे ज्यादा भी होता है। साल में एक ही बार देती है लेकिन देती जरूर है। इसीलिए आपको dividend का भी इंतजार करना चाहिए कि कब ये dividend आएगा, क्योंकि अब इनके Q4 के रिजल्ट्स पेश हो जाएंगे इस महीने के अंत तक और वहां से देखिए हमें ये चीज पता चलेगी कि क्या dividend यहाँ पर कंपनी ने इस बार सुझाया है। तो dividend के लिहाज से भी काफी अच्छी कंपनी है। उसके बाद में देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा लास्ट ट्रेडिंग सेशन में किस तरीके का यहाँ पर, अ, रहा है इसके अंदर ट्रेडिंग। तो 5% से ज्यादा, ऑलमोस्ट 6% की तेजी के साथ आप देखिए इस स्टॉक ने आठ सौ तिरसठ रुपए पर क्लोजिंग दी है। नया 52 वीक हाई लगाया है 868.90 का। ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है क्योंकि ये हाई 12 सालों का है। 2008 के बाद में ये ले-, अ, लेवल्स हासिल होते हुए दिखाई दिए टाटा स्टील्स के अंदर, तो इसलिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
ढाई सौ रुपए के आसपास का 52 वीक लो है 3 अप्रैल 2020 का, एक साल पहले इसने 52 वीक लो लगाया था इन लेवल्स के ऊपर। उसके बाद देखिए 3 करोड़ अड़सठ लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड होती है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर पैंसठ लाख छिहत्तर हजार से ज्यादा शेयरों के अंदर डिलीवरी उठाई गई है। अप्रोक्सीमेटली 18% परसेंटेज ऑफ डिलीवरी आपके सामने आती हुई दिखाई दे जाएगी। अब देखिए दिखाता हूं आपको कौन-कौन से वो ब्रोकरेज फर्म्स हैं जिन्होंने अपनी रैंकिंग्स को TATA स्टील के लिए बेहतर किया है, क्या कुछ टारगेट्स दिए हैं। Tata Steel shares hit a fresh 52-week high today, extending gains for the fifth consecutive session amid a slew of upgrades from foreign brokerages. तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, 5 दिन से लगातार तेजी यहाँ पर देखने को मिल रही है TATA स्टील के शेयर प्राइस के अंदर। The stock has gained 223% in 1 year and rising 34% since the beginning of this year. पिछले 3 महीने के अंदर 34% और पिछले 12 महीने के अंदर 223% के पॉजिटिव रिटर्न यहां पर TATA स्टील दे चुका है। MOODY'S has become the latest brokerage to turn positive towards the stock, citing a rise in steel demand and prices. Moody पहला ऐसा लेटेस्ट ब्रोकरेज फर्म है जिन्होंने, अ, TATA स्टील को लेके पॉजिटिविटी दिखाई है। और देखिए इनका जो पीछे रैशनल है वो है स्टील की डिमांड और स्टील के प्राइसेस जो हमने हाल ही में देखा है काफी ज्यादा इंक्रीज हुए हैं। It has change its outlook for Tata Steel to stable from negative. तो नेगेटिव से स्टेबल की कैटेगरी के अंदर इन्होंने अपने आउटलुक में चेंज किया है TATA स्टील को लेके। Tata Steel is one of the country's top steel producer with an installed capacity of 20.6 million ton per annum. सबसे बड़ा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है 20.6 मिलियन टन पर एनम के साथ में। यहां पर बेसिकली फोरकास्ट जो किया है वो किया है 13,200 रुपए का एबिटा पर टन यहां पर हो सकता है for the fiscal year 2022 for the TATA Steel, जो कि होगा 30% ऊपर अगर कंपेयर करेंगे दिसंबर क्वार्टर से। तो दिसंबर क्वार्टर के बेसिस पर जितनी पॉजिटिविटी आई थी उसके ऊपर 30% यहां पर फोरकास्ट किया जा रहा है कि आने वाले टाइम में पर टन एबिटा प्राइसिंग हो सकती है। तो ये सीधे सीधे बात कही जा रही है कि प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज करेगी। और आपको याद हो क्यों ऐसा है, दिसंबर मंथ के अंदर TATA स्टील पे मैंने एक और वीडियो बनाई थी, तब मैंने आपको बताया था कि जो कोक है उसकी प्राइसिंग कम होती हुई नजर आई है इंटरनेशनल मार्केट में, यानी कि, अ, स्टील बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल यूज होता है वो रॉ मटेरियल की कॉस्ट कम हुई है, जिसकी वजह से अल्टीमेटली जितनी भी, अ, स्टील प्रोड्यूसिंग कंपनीज हैं उनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती हुई नजर आएगी और इसका इंपैक्ट अब आपको यहां से आता हुआ नजर आ जाएगा। तो देखिए ये बात हुई MOODY'S की, बात करते हैं CLSA की। On Tuesday CLSA maintained buy call on the stock with a target price of 950। CLSA ने 950 रुपए का टारगेट दिया है।
CLSA said after the significant outperformance of steel stocks over the past year, the brokerage saw further upside as risk reward remain favorable. अभी भी रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो की बात करेंगे तो स्टील सेक्टर के लिए फेवरेबल माना जा रहा है। यानी कि आप सोचिए, अभी मैंने TATA स्टील के बारे में आपको क्या बताया कि एक साल के अंदर 223% बढ़ चुका है, पिछले तीन महीने के अंदर 34% राइज कर चुका है। उसके बावजूद भी देखिए यहाँ पर जो है रिस्क टू रिवॉर्ड काफी फेवरेबल नजर आ रहा है। उसके बाद देखिए JP MORGAN के भी सुन लेते हैं क्या कह रहे हैं। Meanwhile JP Morgan sees steel price hike in April, it increase FY 21-23 estimates by 10 to 35%। क्योंकि अप्रैल मंथ के अंदर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्टील प्राइसेस और भी ज्यादा बढ़ेंगे, इसीलिए फिस्कल ईयर 21 से लेके 23 तक ये एस्टिमेट कर रहे हैं अप्रॉक्सीमेटली 10 से 35% का इजाफा यहां पर देखने को मिल सकता है। JP Morgan raised the target price of Tata Steel to 1100 from rupees 960 and is overweight on the stock. ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना कि इन्होंने 960 रुपए का प्रीवियस यहां पर टारगेट प्राइस दे रखा था, जो अब इन्होंने बढ़ाकर 1100 रुपए पर कर दिया है। अब देखिए चार्ट्स पर नजर डाल लेते हैं तो डेली चार्ट्स के अंदर आप देखेंगे पिछले 6 दिन के कॉन्जिक्यूटिव ग्रीन कैंडल्स यहाँ पर फॉर्म होती हुई दिखाई दी हैं, यानी कि पिछले 6 ट्रेडिंग सेशन से टाटा स्टील्स लगातार बढ़त के साथ ही क्लोजिंग दे रहा है। और 6 दिन पहले की ओपनिंग प्राइस आप देखिए 709 रुपए के थे, जो अब यहाँ पर आठ सौ अट्ठावन रुपए के क्लोजिंग प्राइस के साथ में यहाँ पर TATA स्टील नजर आ रहा है। तो बहुत जबरदस्त। और वॉल्यूम्स के अगर आप देखें तो वॉल्यूम्स के बेसिस पर भी आपको एक पॉजिटिव इंडिकेशन यहाँ नजर आएगा। बहुत ही शानदार वॉल्यूम्स यहाँ पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं इन करंट लेवल्स के बावजूद भी। और ये स्टॉक के अंदर देखिए मार्केट एक्सपर्ट्स किस तरीके से टारगेट दे रहे हैं, कोई 950 का टारगेट दे रहा है तो कोई 1100 रुपए तक का भी टारगेट यहाँ पर TATA स्टील के अंदर सुझाया जा रहा है। आपको आरएसआई की पोजीशंस दिखा देता हूं, टेक्निकली थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा। टाटा स्टील्स अभी जस्ट आरएसआई के हिसाब से देखें तो अपने नॉर्मल जोन से ओवरबॉट जोन के अंदर एंट्री ले चुका है। एग्जैक्टली उसी पॉइंट के ऊपर है, 70-71 पॉइंट्स के आसपास इसकी वैल्यू है अभी, लेकिन ये इतनी जल्दी वापस यहां से नहीं लेने वाला। यानी कि देखिए इस एरिया के अंदर आने के बावजूद भी यहाँ पर ये थोड़ा सा स्टैग्नेंट हो सकता है, थोड़ा सा स्टेबल यहाँ पर रहेगा, इतनी जल्दी वापस से नीचे की तरफ नहीं आएगा। इसीलिए इस स्टॉक के अंदर साढ़े नौ सौ रुपए के टारगेट्स मुझे भी फिजिबल दिखाई दे रहे हैं कि आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस के अंदर आपको ये लेवल्स अचीव होते हुए नजर आ जाएंगे। अगर आप बात करें फ्रेश पोजीशंस बनाने की, क्योंकि TATA स्टील के अंदर देखिए मैं तो लॉन्ग टर्म की सलाह आपको दूंगा, ये स्टॉक अब जाके यहां पर आप देखिए बहुत अच्छी फॉर्म के अंदर नजर आ रहा है। बहुत लंबे टाइम का कंसोलिडेशन आप देखेंगे कि इसने ब्रेक किया है, तो इसके अंदर हमेशा लॉन्ग टर्म का आपको व्यू रखना चाहिए और लॉन्ग टर्म के व्यू के हिसाब से इसके अंदर जो जेन्युइन पोजीशंस बनती हैं वो बनती हैं देखिए साढ़े सात सौ रुपए से नीचे की। साढ़े सात सौ रुपए से नीचे जब भी ये स्टॉक मिले आपको किसी भी मार्केट करेक्शन में या कभी भी मेटल सेक्टर के अंदर कोई डिप आ रहा हो तो आप डेफिनेटली आप इसके अंदर पोजीशंस बना सकते हैं। हाल फिलहाल अगर आप करंट पोजीशंस के हिसाब से बात करें, यानी कि शॉर्ट टर्म ट्रेड की बात करें, तो इन लेवल से भी आपको खरीदारी करनी चाहिए। जिस हिसाब से यहाँ पर अभी मोमेंटम बना हुआ है, ये मोमेंटम आगे भी जारी रहेगा और इस स्टॉक को साढ़े नौ सौ रुपए तक ले जा सकता है। अब देखिए स्टॉप लॉस की अगर बात करें तो स्टॉप लॉस आठ सौ रुपए के आसपास आपको लगाना चाहिए। आठ सौ रुपए का वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा जो इसका बेसिकली पीक था, यानी कि रेजिस्टेंस था, जो अब एक स्ट्रॉन्ग, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह से कामकाज करता हुआ नजर आ सकता है। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए आठ सौ रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए, टारगेट होना चाहिए साढ़े नौ सौ एंड अबव का, और करंट मार्केट प्राइस से भी आप इसके अंदर बाइंग पोजीशंस बना सकते हैं। As per the RSI momentum अभी यहाँ पर जारी रहने के पूरे पूरे चांसेस नजर आ रहे हैं। लेकिन आपको एक चीज समझनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आरएसआई डेली चार्ट्स पर भी और इनफैक्ट वीकली चार्ट्स पर भी काफी एक्साइटिंग पोजीशन दिखा रहा है। आप देखेंगे वीकली चार्ट्स के ऊपर मैं यहाँ पर आरएसआई दिखा रहा हूं आपको, तो ये लेवल्स हैं इसके 78 के आसपास, और ये काफी ज्यादा एक्साइटेड पोजीशन में गैप अप ओपनिंग हुई थी लास्ट वीक, और जिसको ये सस्टेन कर पाया है ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग के साथ ही लास्ट वीक में इसने जो क्लोजिंग दी है वो एक बुलिश कैंडल के साथ में ही यहाँ पर काफी अच्छी क्लोजिंग दी है। इसीलिए शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स को हमेशा ये चीज ध्यान रखनी है कि कोई भी अपमूव मिले तो अपने स्टॉप लॉस को ऊपर की तरफ ट्रेल जरूर करें, तभी आपको अपने प्रॉफिट्स बेसिकली बुक होते हुए दिखाई देंगे, यानी कि प्रॉफिट्स लॉक होते हुए दिखाई देंगे। अदरवाइज देखिए यहाँ पर अगर इंतजार ज्यादा हुआ तो फिर आपका जो प्रॉफिट है वो लॉस में भी कन्वर्ट हो सकता है। मार्केट की कंडीशन अभी कुछ इसी हिसाब से है, तो थोड़ा सा उसको दिमाग में लेते हुए short term and long term trade को डिफाइन जरूर रखें अपने दिमाग में, तभी बेसिकली आप एक अच्छा और सस्टेनेबल पोर्टफोलियो बनाने में कामयाब रह पाएंगे। तो टाटा स्टील्स के ऊपर देखिए फिलहाल इतना ही। इस वीडियो को मैं यहीं पर ही कर रहा हूं एंड ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक आपने Trend Line Stocks को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बराबर में दिया बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे आप मेरी कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाए। मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।